Hello everyone, welcome to Zone Tech Digital. देखिए, आज का जो टॉपिक है एक बहुत खास टॉपिक है और इस टॉपिक पर डिस्कशन करना उतना ही जरूरी है। जैसा कि आप सभी को पता है कि RRB-JE ने अपनी वैकेंसीज अनाउंस कर दी हैं और इसके लिए जो ऑनलाइन एप्लीकेशन जो है वो ओपन हो चुके हैं। आज के इस वीडियो सेशन में हम डिस्कशन करेंगे एक बहुत कॉमन टॉपिक पे और बहुत ही जेन्युइन टॉपिक है। एक्चुअली बहुत सारे स्टूडेंट्स का ये डाउट है कि सर हम RRB-JE की preparation करने के साथ-साथ क्या हम और एग्जाम्स की preparation भी हम साथ-साथ कर सकते हैं। और ये एक ऐसा डाउट है जो हर बच्चे के दिमाग में चल रहा है, क्योंकि अभी तक सारी वैकेंसीज का केवल ये चल रहा है कि वैकेंसी आ रही है बिल्कुल और नो डाउट वो आएंगी, उसके साथ साथ कहीं ऐसा तो नहीं हो जाएगा कि हम RRB-JE की preparation करें CBT 1 में। मैं आगे डिस्कस करूंगा Ram Sir के साथ में यहाँ पर कि RRB-JE का एग्जाम पैटर्न कैसा रहने वाला है, उसमें किस तरह से पेपर होगा, क्या एग्जाम सिलेबस होगा, किस तरह के क्वेश्चंस आएंगे, उन सब पे हम डिस्कशन करेंगे। बट उसके साथ साथ बच्चे के दिमाग में ये डाउट है कि सर हम जब RRB-JE की preparation करें तो क्या हमको और जो पैरेलल वैकेंसीज हैं उनको साइड में रख कर देना चाहिए, उनको दरकिनार कर देना चाहिए, या उनको भी साथ में लेके preparation करनी चाहिए। तो ऐसे कुछ सवालों के साथ में हम डिस्कशन को आगे बढ़ाएंगे राम के सर, Ram Sir के साथ में। So sir welcome please.
Hello बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब एकदम सही होंगे। अ, पिछले वीडियो में आपने देखा था कि मैंने डिटेल नोटिफिकेशन डिस्कस किया था, हमने कहा था कि हम ऐसे कई सारे वीडियोज लेके आएंगे। आज के वीडियो का जो मेन थीम है मेरी वो ये है कि देखिए ये एक ऐसा दौर है जहां पे आपके पास नंबर ऑफ वैकेंसीज है। अगर हम बात करें ओवरऑल इंडिया की तो लगभग लगभग यहाँ पे इंजीनियरिंग फील्ड के अंदर आपके पास 10 से 15 हज़ार के आसपास वैकेंसी इजीली आज की तारीख में आपके पास अवेलेबल है। मैं इन नंबर ऑफ वैकेंसीज में उन वैकेंसीज को अभी एक्सक्लूड कर रहा हूं जो पर्टिकुलर आपके स्टेट में है। मैं सिर्फ उन वैकेंसी की बात कर रहा हूं जो वैकेंसी आपके इन हैंड है या फिर आने वाली है, या फिर ऐसी वैकेंसी जो आपस में क्लेश करेगी। क्लेश का मतलब मेरा यह है कि या तो उनकी एग्जाम डेट टकराएगी, या फिर उनका जो आपका नम, जो पीरियड है, जो एग्जाम पीरियड है वो टकराएगा, या फिर जो preparation का दौर है वो कहीं ना कहीं पे आपको ये परेशान कर रहा है कि मैं एग्जाम की तैयारी करूं तो कौन से करूं, क्योंकि आपको पता है कि SSC-JE आएगा और SSC-JE की तैयारी आप पिछले एक साल से कर रहे हैं। RRB-JE आ चुका है जिसके लिए आपको 5 से 6 महीने मिलेंगे। उसके बाद में जब आप 5 से 6 महीने आप दे देंगे तो आपको अगेन पता लगेगा कि यार RRB-JE CBT 1 तो मेरा नॉन टेक है। तो यहां पर सबसे बड़ी समस्या ये है कि आप लोग फंसे पड़े हैं इस चीज में कि भाई हमें तैयारी कौन से एग्जाम की करें, एक ऐसे एग्जाम की करें जिसकी तैयारी मैं पिछले एक साल से कर रहा था, या फिर एक ऐसे एग्जाम की तैयारी करूं जिसकी तैयारी जो मेरे पास जिसका नोटिफिकेशन अवेलेबल है, जिसके फॉर्म में भर रहा हूं और 5 से 6 महीने में उसका एग्जाम हो जाएगा, या फिर मैं एक ऐसे एग्जाम की तैयारी करूं जिसका एग्जाम जो है वो आपका मार्च अप्रैल के अंदर होगा, या फिर मैं राजस्थान के ऐसे एग्जाम की तैयारी करूं जिसका जो एग्जाम डेट है जो ऑलरेडी जो आपके अध्यक्ष महोदय उनके द्वारा जनवरी फरवरी में बता दी गई है। अब बच्चे अमूमन क्या करते हैं कि इस दौर में सबसे बड़ी गलती ये करते हैं कि आपके पास कुछ ऑप्शन ही है, ज्यादा ऑप्शन नहीं है कि आपके पास ऑप्शन ये है कि ठीक है चलो अभी तो RRB-JE की तैयारी करते हैं, बाद में देखा जाएगा। एक ऑप्शन ये हो सकता है। दूसरा ऑप्शन ये हो सकता है कि नहीं हमें तो RRB-JE की तैयारी करनी नहीं है, हमें तो SSC-JE की तैयारी करनी है।
एक ऑप्शन हो सकता है नहीं मुझे तो सिर्फ स्टेट की तैयारी करनी है, मैं सिर्फ RSSB-JE के लिए जाऊंगा, बाकी ना तो आरआरबी की तैयारी करूंगा ना ही मैं SSC-JE की तैयारी करूंगा। या फिर एक ऑप्शन हो सकता है नहीं मुझे तो सिर्फ बनना तो असिस्टेंट इंजीनियर है, यानी RPSC-AE की ही तैयारी करूंगा, बाकी मैं किसी एग्जाम की तैयारी नहीं करूंगा। एक ऑप्शन है कि मुझे तैयारी करनी नहीं है, तो जो जिनको तैयारी करनी नहीं है उनके लिए वीडियो है नहीं, और जिनको तैयारी करनी है उनमें यही ऑप्शन है, इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं है। और एक ऑप्शन और हो सकता है जो कि इंटेलिजेंट स्टूडेंट इसको सिलेक्ट भी करेंगे कि मैं एक साथ सभी एग्जाम की तैयारी करूंगा। और आज का मेरा मेन मुद्दा भी सर यही है कि हम कैसे आप लोगों को ये बता पाए कि हाँ आप लोग एक साथ तैयारी कर सकते हो और एक साथ इन सभी एग्जाम की तैयारी कर सकते हो।
बिल्कुल।
बस थोड़ा सा स्मार्ट वे आपको लगाना पड़ेगा, क्योंकि मेरा हमेशा से जोर रहा है कि स्मार्ट स्टडी ही आपको जल्दी सफलता की ओर लेके जाएगी। ये नहीं कि मोटी मोटी किताबें पढ़ ली आपने कि ठीक है ये तो हमें बीटेक की दस किताबें, दस बड़ी बड़ी किताबें पढ़ ली, आपको पीएचडी नहीं करनी है मैडम, आपको एग्जाम सेलेक्ट करना है, आपको एग्जाम फाइट करना है, आपको अपना सिलेक्शन लेना है, वो भी एक लिमिटेड पीरियड ऑफ टाइम में। तो लिमिटेड पीरियड ऑफ टाइम में सिलेक्शन लेने के लिए, और ये कह सकता हूं कि जितना भी मैंने लिखा हुआ है कि हाँ ठीक है आप जो भी एग्जाम है, चाहे आरआरबी हो, चाहे SSC हो, चाहे आरएसएसबी हो, चाहे आरपीएससी हो, या फिर आपके स्टेट का कोई एग्जाम हो, इन सभी एग्जाम में आपको अपना सिलेक्शन लेना है, उसी के बारे में हम आज बात करेंगे। और आपने एक चीज देखा भी होगा प्रैक्टिकल लाइफ में कि जब किसी स्टूडेंट का कोई सिलेक्शन होना शुरू होता है सर, तो हम देखते हैं कि उसका लगातार एक एग्जाम, दो एग्जाम, तीन एग्जाम, चार एग्जाम निकलते ही चले जाते हैं। तो उसके पीछे की राज भी क्या है, वो यही होता है जो हम डिस्कस करेंगे, वो यही चीज है कि आखिर ऐसा क्या है कि आप एक ही प्रयास से या फिर एक ही मेथोडोलॉजी से सारे के सारे एग्जाम को क्रैक कर सकते हैं।
सारे एग्जाम्स क्लियर।
सर बताएं।
जी बिल्कुल। देखिए यहाँ पर बेसिकली स्टूडेंट्स के पास में बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज हैं। So multiple opportunity creates confusion, और उस केस में बच्चे का जो अटैचमेंट है पर्टिकुलर एग्जाम से वो कम होने लग जाता है सर।
हम्म, बिल्कुल सर,
तो एक स्टेटमेंट है, एक कोटेशन है कि उसमें when attachment dies formality begins.
Formality और फॉर्मेलिटी करता है स्टूडेंट,
हाँ, तो आपका किसी पर्टिकुलर एग्जाम से अटैचमेंट अगर ब्रेक हो चुका है तो उस केस में आप फॉर्मेलिटी करने लग जाएंगे, और वो फॉर्मेलिटी जो है वो हर एग्जाम के लिए आपको भारी पड़ने वाली है। इसलिए इस मौके को बहुत अच्छे तरीके से बुनाना है, आपको अपने पूरे प्रिपरेशन को स्टैंडर्डाइज करना है, उसका पूरा प्लानिंग करना है। क्योंकि सर ने जो बात कही है कि जब कोई बच्चा एक एग्जाम में सेलेक्ट होता है, और हम इसको क्लास में भी बार-बार बोलते हैं कि जब कोई बच्चा एक एग्जाम में सेलेक्ट होता है तो वो मल्टीपल एग्जाम्स को क्रैक करता है, और उसके पीछे एक ही लॉजिक होता है कि उसकी जो प्रिपरेशन प्लानिंग है वो बहुत ज्यादा स्टैंडर्डाइज होती है।
बहुत शानदार।
उसको पता है कि ये मल्टीपल अपॉर्चुनिटीज बार-बार नहीं आती हमारे सामने, तो इनको कैसे हम डील करें, क्या हमारी प्लानिंग होनी चाहिए। तो प्लानिंग के लिए सबसे पहले यहां पर बहुत सारे क्वेश्चंस निकल के आएंगे। तो Ram Sir, यहां पर प्लानिंग में सबसे पहला पॉइंट क्या रखना चाहिए कि जैसे आज बच्चे के सामने, मैं राजस्थान स्टूडेंट्स को भी थोड़ा, अ, टारगेट करके बोल रहा हूं जैसे राजस्थान में कुछ वैकेंसीज जो हैं वो प्लान्ड है पहले से ही कि वो आएंगी, तो बच्चा उसका माइंडसेट बना हुआ है कि मुझे इन वैकेंसीज में अपेयर होना है, जैसे राजस्थान जेई हो गया एंड राजस्थान एई हो गया, RPSC-AE। उसके साथ साथ SSC-JE भी एक एग्जाम है, उसके लिए भी बच्चा प्रिपेयर कर रहा है। और साथ ही साथ अब इस केस में यहां पर RRB-JE का अनाउंसमेंट हो चुका है, तो बेसिकली इस मोड में बच्चे को किस तरह से preparation करनी चाहिए, उसका फर्स्ट स्टेप क्या होना चाहिए, कैसे उसको शॉर्टलिस्ट करना चाहिए कि हमें इन सारी अपॉर्चुनिटीज को एक साथ बनाना है।
देखिए बच्चों, पहली बात तो मैं ये कहूँ कि देखिए मैक्सिमम मेजोरिटी आप अपने आसपास जिस तरह के स्टूडेंट की देखते हैं वो स्टूडेंट कुछ इस तरह के होते हैं कि अभी तो नोटिफिकेशन आया ही नहीं है। जब आरआरबी की बात चल रही थी एक आज से छः महीने पहले, और जब मैं कहीं पे डिस्कस कर रहा था किसी प्लेटफॉर्म पे, तो वहां भी मेरा यही मैंने कंसेप्ट बोला था कि भाई प्यास लगने पर कुआं नहीं खोदा जाता है, हाथों पे सरसों नहीं उगाई जाती है। ये कहावतें आपने सुनी होगी, बहुत पढ़ी होगी और आपको याद भी होगी, लेकिन इसको जीवन में चरित्रार्थ करना मुझे लगता है आप भूल गए हैं। आपको क्या लगता है कि ठीक है आज नोटिफिकेशन आ गया तो आप अपने सिलेक्शन को श्योर कर लेंगे, जैसे Hariom Sir ने कहा फिर आप केवल फॉर्मेलिटीज करेंगे। My dear, एक कहते हैं कि तैयारी, जीत की तैयारी बहुत पहले से शुरू हो जाती है, और ये तैयारी आपकी तब से शुरू हो चुकी है कुछ स्टूडेंट की, तो जब उन्होंने थर्ड ईयर फाइनल ईयर में थे। तो आप कैसे उन थर्ड ईयर फाइनल ईयर वालों को कम्पीट करेंगे? एक बहुत बड़ा और इम्पॉसिबल सा टास्क हो जाता है जब वैकेंसी आने के बाद आप तैयारी शुरू करते हैं। आप इस चीज को ऐसे समझिए कि आरआरबी की वैकेंसी आ चुकी है, अब कोई ऐसा स्टूडेंट जिसने कभी आरआरबी का नाम भी नहीं सुना था, ऐसा स्टूडेंट जिसने कभी रीजनिंग जीके इसके बारे में बात ही नहीं करी, क्या क्या वो छह महीने में सिलेक्शन ले लेगा? आप खुद बताइए मुझे। तो यहां पर जैसा सर ने कहा कि हमें शुरुआत कहां से करनी है, तो मुझे लगता है कि हमें शुरुआत करने का सबसे पहला स्टेप यह है कि जब आपको पता है बेटा वैकेंसी आएगी तो नोटिफिकेशन का वेट मत करो, मत करो, मत करो। जितना जल्दी अपनी तैयारी शुरू कर सकते हो उतना जल्दी तैयारी शुरू करो, चाहे ऑफलाइन मोड में करो, चाहे ऑनलाइन मोड में करो, चाहे सेल्फ स्टडी से करो, चाहे कोचिंग की हेल्प से करो, चाहे स्टूडेंट किसी बच्चे की हेल्प से करो, चाहे लाइब्रेरी से करो, कहीं से भी आप अपनी तैयारी शुरू करो, लेकिन आप अपनी तैयारी नोटिफिकेशन आने के इंतजार में मत बैठो, उसके चक्कर में अपना तैयारी को स्टॉप मत करो, अपनी तैयारी शुरू करो। पहला सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट सर आज के डिस्कशन में मेरा यही है कि नोटिफिकेशन का इंतजार मत करो बिल्कुल भी। दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, जैसा सर ने कहा कि मल्टीपल एग्जाम्स को क्रैक करने का क्या ऑप्शन हो सकता है, या फिर हम कैसे उस चीज को देखें कि यार मल्टीपल ऑप्शंस को हम, मल्टीपल एग्जाम्स हम क्रैक कर सकते हैं। देखिए, जब हम कहीं पे भी किसी भी चीज को, अगर आपको ड्राइविंग करनी है तो पहले आपको देखना पड़ेगा कि ड्राइविंग करने से पहले कार में होता क्या है, कि स्टीयरिंग है, क्लच है, ब्रेक है, गियर है। आपको अगर धनुषबाजी करनी है, निशानेबाजी करनी है, तो आपको देखना पड़ेगा कि ठीक है मेरे पास क्या क्या उपकरण है या फिर निशाना कितना दूर है।
आप जो भी शुरू कर रहे हैं पहले आप देखिए कि आपके पास अवेलेबल रिसोर्सेज क्या है और मुझे इनमें से किसको सिलेक्ट करना है। आप कोई सा भी असिस्टेंट इंजीनियर और Junior Engineer का पूरे इंडिया में, ऑल ओवर इंडिया कोई सा भी एग्जाम आप पिक कर लीजिए, किसी भी एग्जाम को उठा के मेरे सामने ले आइए, हर एग्जाम में केवल दो पैटर्न है। एक आएगा आपका टेक्निकल एजुकेशन सर, एक आएगा आपका नॉन टेक एजुकेशन। यानी एक चीज तो तय हो गई कि चाहे आप आरआरबी की बात करें, चाहे आप SSC की बात करें, चाहे आरएसएसबी की, चाहे आरपीएससी की, चाहे आप अपने पर्टिकुलर किसी भी स्टेट की बात करें, my dear, आप विदाउट टेक्निकल नॉलेज जीवन में कभी भी असिस्टेंट और Junior Engineer नहीं बन सकते।
नहीं बन
चाहे आप सीबीटी में फुल में तो फुल नंबर ले आओ, मैं लिख के दे रहा हूं, आप सीबीटी फुल नंबर ले आओ, लेकिन नहीं बन पाओगे आप, क्योंकि बिना टेक्निकल नॉलेज आप सीबीटी टू क्रैक नहीं कर पाओगे, बिना टेक्निकल के आप SSC पेपर क्रैक नहीं कर पाओगे, बिना टेक्निकल राजस्थान में लग ही नहीं पाओगे, बिना टेक्निकल अपने स्टेट में जा ही नहीं पाओगे, बिना टेक्निकल यूपीएससी निकाल ही नहीं पाओगे आप किसी प्रकार से। तो इसका मतलब एक चीज तो तय है कि हमारे पास सिर्फ दो एरिया है बेटा जिसपे कॉन्सेंट्रेट करना है, technical as well as non tech.
Non tech,
और सबसे बड़ी बात यह है कि साथ में पढ़ना है, सबसे बड़ी बात है साथ में पढ़ना है। टेक्निकल की बात करें तो टेक्निकल सर स्टैंडर्ड है, वो नहीं बदलेगा, चाहे वो आपका एमपी का वैकेंसी हो, चाहे यूपी का, चाहे राजस्थान का, चाहे दिल्ली का, या फिर ऑल ओवर SSC आरआरबी का।
बिल्कुल
Technical is same for each and every student. थोड़ा थोड़ा डिफरेंस होता है, कुछ टॉपिक इंक्लूड होते हैं, कुछ नहीं होते हैं, कुछ डीप में होते हैं, कुछ नहीं होते हैं। टेक्निकल सबके लिए सेम है, बेसिक कॉन्सेप्ट और technical are same for everyone, completely same है। नॉन टेक की बात करते हैं, अगेन यहाँ पे नॉन टेक में दो ऑप्शन होंगे आपके पास। एक नॉन टेक में ऑप्शन होगा सर मैं राजस्थान का स्टूडेंट हूं तो मैं राजस्थान की नॉन टेक पढ़नी पड़ेगी, कंपलसरी, कंपलसरी पढ़नी पड़ेगी राजस्थान की non tech, this is one option.
स्टेट, बिल्कुल
Second option होगा सर ऑल ओवर इंडिया की नॉन टेक। ऑल ओवर इंडिया की नॉन टेक में सिर्फ दो ऑप्शन होते हैं, इंडिया की ज्योग्राफी, हिस्ट्री, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स और आपका एक रीजनिंग और मैथमेटिक्स का पोर्शन।
जी
मुझे लगता है सर इन, इन, इन ऑप्शंस के अलावा कुछ भी नहीं है सर। जैसे अगर आप बता रहे थे वो एक बार बच्चों को बताइए पहले आरआरबी के बारे में कुछ बता रहे थे पैटर्न वाला, उसके बारे में डिस्कस करेंगे।
जी बिल्कुल।
हाँ
तो यहाँ पर RRB-JE जो है उसमें सिलेक्शन प्रोसीजर में कुछ स्टेजेस हैं। तो सबसे पहले तो उन बच्चों के लिए जो बिल्कुल इस एग्जाम से अनभिज्ञ हैं, उनको नॉलेज नहीं है कि एग्जाम किस फेज में कंडक्ट होगी, किस तरह से कंडक्ट होगी, उसका सिलेक्शन प्रोसीजर क्या है। तो सिलेक्शन प्रोसीजर में जो फर्स्ट स्टेज है उसमें आपका सीबीटी वन होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा और इसमें मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आएंगे। कितने आएंगे वो आगे डिस्कस करेंगे। अभी पहले स्टेज में आपका सीबीटी वन होगा और इसका क्या सिलेबस रहेगा उसको हम आगे डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट स्टेज में आप सेकंड स्टेज में आपके फिर से सीबीटी टू होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, उसको नाम दिया है सीबीटी टू। और इसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा जिसको हम बोलेंगे डीवी, एंड then आपका मेडिकल होगा। तो ये चार स्टेज में आपको क्लियर होना है और इन चारों स्टेज को क्लियर करने के बाद में फिर आपका एक फाइनल सिलेक्शन आपके सामने आएगा। लेकिन अब बात आती है कि सीबीटी वन का सिलेबस क्या है, उसमें किस तरह से एग्जाम लिया जाएगा, उसका पैटर्न क्या है। उसी तरीके से सीबीटी टू, क्योंकि आज इन दोनों पॉइंट्स पे डिस्कशन करना बहुत कंपलसरी है। अदरवाइज बच्चा केवल ये सोचता है कि मैं आरआरबी की तैयारी करता हूं। तो यहां RRB-JE सीबीटी वन में केवल और केवल नॉन टेक पूछा जा रहा है। देखिए सबसे पहले हम डिस्कशन करेंगे first stage computer based test CBT one.
Rrb-JE में यहां पर सब्जेक्ट जो इंक्लूड किए हैं सीबीटी वन में वो मैथमेटिक्स है, जनरल इंटेलिजेंस है एंड रीजनिंग, देन यहां पर जनरल अवेयरनेस है, जनरल साइंस है। तो बेसिकली यहां चार टॉपिक कवर किए हुए हैं। इनके सिलेबस को भी हम डिस्कस करेंगे कि सिलेबस में क्या-क्या दिया हुआ है या किस लेवल का सिलेबस है। देखिए यहां सीबीटी वन में नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो है मैथमेटिक्स से आपके थर्टी क्वेश्चंस आएंगे, देन जो रीजनिंग वाला पार्ट है उससे ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस आएंगे, जनरल अवेयरनेस से फिफ्टीन क्वेश्चन आएंगे एंड जनरल साइंस से फिर आपके थर्टी क्वेश्चन आएंगे। तो ओवरऑल देखा जाए तो यहां पर हंड्रेड क्वेश्चंस बनते हैं। जो टाइम दिया हुआ है इन हंड्रेड क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करने के लिए वो नाइंटी मिनट्स है। नाइंटी मिनट्स में आपको ये हंड्रेड क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं और सही गलत का फैसला आपको करना है यहाँ पर। देन इसके बाद में मार्क्स की अगर हम बात करें तो ईच क्वेश्चन हैज वन मार्क, मतलब तीस क्वेश्चन है यहाँ पे तो तीस मार्क्स हो गए मैथमेटिक्स के। सिमिलरली रीजनिंग में ट्वेंटी फाइव, जनरल अवेयरनेस में आपके फिफ्टीन एंड जनरल साइंस में आपके थर्टी मार्क्स आपको मिलने वाले हैं। तो मैक्सिमम मार्क्स जो है वो हंड्रेड है। अब देखिए यहां पर जो ये फर्स्ट स्टेज है जो सीबीटी वन है, इसका आपने सिलेबस देखा, जनरल एक टॉपिक का आइडिया लग गया कि इसमें कहीं भी टेक्निकल मेंशन नहीं किया है। तो इस, इस सीबीटी वन को लेके सर बच्चे बहुत डाउटफुल हैं कि सीबीटी वन में केवल और केवल नॉन टेक पोर्शन पूछा जा रहा है, तो क्या हमें टेक्निकल एस्पेक्ट को बिल्कुल ही छोड़ देना चाहिए जो हमारे SSC और स्टेट स्टेट जेई और एई एग्जाम्स में आने वाला है, क्योंकि लॉन्ग ड्यूरेशन है भाई, चार से पांच महीने जो भी आपके पास है उसमें आपको सीबी ये जो सीबीटी वन है उसकी भी preparation करनी है। उनका कहना जो है कि हमें इस चार से पांच महीने में सीबीटी वन की भी preparation करनी है और साथ ही साथ हमको SSC JE या स्टेट जेई पे फोकस करना है। तो क्या हमें केवल जो वैकेंसी हमारे सामने है उस पर फोकस करना चाहिए या अपकमिंग वैकेंसीज की भी प्री preparation करनी चाहिए?
जी सर, देखिए जैसा कि सर ने बताया आपको भी, अब अगर बात करें तो हमारे पास सिंपल सा टारगेट लेता हूं मैं आपको, सिंपल सा, ज़्यादा नहीं है। आप जितने कुछ एग्जाम्पल ले लीजिए, मैंने कहा कि जैसे हमने कहा कि SSC JE, उसके साथ साथ मैं मान लेता हूँ यहाँ पे कि आरआरबी, हमने कहा यहाँ से आरएसएसबी, और एक और चीज लेता हूँ मैं आपका जो भी स्टेट जेई होगा, बाकी बच्चों को जो भी हम भी होगा जेई। ये मैंने सिर्फ जेई लेवल पे बात की है, आप ए लेवल पे इसको समझ लीजिएगा। अगर आपको सब एग्जाम्स यहाँ पे क्रैक करना है तो एक चीज तो देखनी पड़ेगी सर हमें कि यहाँ पे दो मेजर पोर्शन है सर, एक आपका टेक्निकल है और एक हमारे पास यहाँ पे नॉन टेक है। जितने भी एग्जाम आप यहाँ पे देख रहे हैं इन सब का टेक्निकल जो है वो सेम है, सबका टेक्निकल सर सेम है, टेक्निकल में कोई भी डिफरेंस नहीं है। लेकिन बेटा अगर नॉन टेक की बात करें तो नॉन टेक में हमारे पास कुछ मेजर पोर्शन इस तरह से आता है कि हम नॉन टेक में देखते हैं कि या तो नॉन टेक आपके स्टेट का होगा या फिर नॉन टेक हमारे पास इंडिया लेवल का होगा, और उसके बाद हमारे पास एक रीजनिंग एंड मैथमेटिक्स वाला पोर्शन होता है जिसको आर एंड एम बोलते हैं। ये हमारे पास तीन सेक्शन है सर नॉन टेक के। अब अगर कोई भी बच्चा देखें तो चाहे कोई से भी एग्जाम निकाल ले, आपको कॉम्बिनेशन रहेगा tech state, tech R N M, tech India या फिर टेक इंडिया एंड आरएनएम। जैसे SSC की अगर बात करें तो SSC में क्या आता है, SSC में ये दोनों आएंगे, technical, reasoning and India. RRB की अगर बात करें, आरआरबी में क्या आएगा, तो आरआरबी में आएगा आपका टेक्निकल। आरआरबी में अगर यहां देखें तो आरआरबी में कौन आएगा मेरे पास, आरआरबी में आएगा यहां से आपका टेक्निकल आएगा, रीजनिंग मैथ आएगा और इसी में साथ क्या आएगा आपका इंडिया आएगा। अब सवाल मेरा यह है कि अभी बच्चों का कंफ्यूजन क्या है कि सर केवल सीबीटी वन पे फोकस करते हैं, बाकी चीजें बाद में। अब आप एक चीज मुझे बताइए my dear, अगर आप पांच महीने केवल टेक्निकल टेक्निकल साइड करके केवल आप सीबीटी वन का नॉन टेक पढ़ेंगे तो क्या पांच महीने बाद आप टेक्निकल कवर कर पाएंगे? जहां पे सीबीटी टू में आपको टाइम मिलेगा मुश्किल से कितना, दो से तीन महीने का। और अगर यहां से मैं बात करूं यहां पे पैटर्न की, तो पैटर्न में आप देखो टेक्निकल एबिलिटी जो आपकी यहां पर है वो टेक्निकल एबिलिटी आपकी हंड्रेड मार्क्स है। ऐसा कोई नहीं है जो हंड्रेड मार्क्स को यहां पे कवर करे बिना एग्जाम क्रैक करे। इसका मतलब आपको एक चीज तो ध्यान रखनी पड़ेगी, मुझे टेक्निकल को हमेशा साथ लेके चलना, हमेशा मतलब हमेशा। अब ये चीज ध्यान में कैसे रखें कि भाई टेक्निकल को साथ भी चलना है, नॉन टेक भी साथ चलना है। यहां एक और चीज मेजर देखें, देखिए सर मैथमेटिक्स यहां पर न्यू है आपके लिए, new in the sense CBT one CBT two में, वैसे new new CBT one CBT two में। अगर हम बात करें यहां से सर तो देखिए reasoning, intelligence and general awareness, ये दो सब्जेक्ट आपके ऐसे हैं सर जो सीबीटी टू में भी आपको मिलेंगे। देख लीजिए जनरल अवेयरनेस और फिजिक्स केमिस्ट्री, रीजनिंग नहीं है, अच्छा रीजनिंग नहीं है, ठीक है, जनरल अवेयरनेस और आपका ये रीजनिंग नहीं है, जनरल अवेयरनेस और जनरल साइंस, तो ये दो सब्जेक्ट आपके ऐसे हैं जो आपको सीबीटी वन सीबीटी टू में भी मिलेंगे। यानी यहां पर आपके पास अगर आपने सीबीटी वन के टाइम ही कर ली तैयारी तो इनको आगे पढ़ने की जरूरत नहीं है सर। अगर आगे पढ़ने की जरूरत नहीं है इसका मतलब क्या हो गया, इसकी तैयारी मेरी ऑलरेडी हो रखी है, जनरल साइंस मुझे ऑलरेडी पता है, basic of computer and application केवल दस सवाल है जहां पे आप थोड़ा सा तीन चार घंटे भी अगर पढ़ लो एग्जाम से पहले एक छोटी सी पतली किताब को, तो भी आप चार पांच क्वेश्चन करेंगे। हम नहीं पढ़ रहे तीन चार घंटे, हम लंबा पढ़ेंगे। अगर बात करें basic of environment and pollution and control, तो सीबीटी वन में जब जनरल साइंस पढ़ेंगे आप, जनरल अवेयरनेस पढ़ेंगे, तो वहां पे एक पोर्शन आता है हमारा जिसको हम बोलते हैं करंट अफेयर वाला पोर्शन सर। तो करंट अफेयर वाले पोर्शन में यही कवर होगा, basic environment and pollution control, जिसके अगेन ऐसे सवाल आते हैं जो बेसिक वाले हैं। टेक्निकल टेक्निकल स्टूडेंट की बात करें, जब हम वहां पर पढ़ते हैं एनवायरमेंटल इंजीनियरिंग, तो वहां पे भी बहुत बहुत ज्यादा बेसिक एनवायरमेंट आती है, उसको भी हम देखें तो कवर हो जाएगा। यानी ये वाला पोर्शन मैं ऑलरेडी कवर कह सकता हूं, मैं मानूंगा ये कवर है मेरा। यानी मुझे करना क्या है, सिर्फ करना है मुझे टेक्निकल एबिलिटी। अब सवाल मेरा सर ये है कि आप मुझे बताइए क्या तीन चार महीने में टेक्निकल एबिलिटी को साउंड किया जा सकता है जबकि आपको कुछ नॉलेज नहीं हो?
देखो यहाँ पर किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन करने के लिए सबसे पहले तो डेडिकेशन, और जिस लेवल का कंपटीशन चल रहा है सर, तो उस लेवल में बच्चे बहुत पहले से preparation कर रहे हैं और न्यू कमर्स के लिए बहुत बड़ा चैलेंज है।
बिल्कुल सर, बिल्कुल बिल्कुल।
अगर उनको ऐसा लगता है कि, कि जेई का पेपर है आसानी से निकल जाएगा, तो इतना आसान है नहीं। इतना आसान होता तो आज हर कोई बच्चा जो है एक पोस्ट लेके बैठा होता। उस केस में क्या है कि वैकेंसीज जिस हिसाब से आती हैं उस हिसाब से कंपटीशन बढ़ता है। अभी क्या है कि यहाँ पर आपके पास में मल्टीपल अपॉर्चुनिटीज हैं, तो उस हिसाब से कंपटीशन भी मल्टीपल टाइम्स हो गया है।
मल्टीपल बढ़ गया, बिल्कुल।
और जब मल्टीपल टाइम्स हो गया है तो आपको अगर ऐसा लगता है कि आप तीन महीने में टेक्निकल को बहुत प्रूफली साउंड कर दोगे, आप एग्जाम उससे क्लियर कर लेंगे, तो ये आपकी कहीं ना कहीं एक भूल रहेगी। उस केस में आपको अभी से ही टेक्निकल पे फोकस करना है। सर ने जैसा कहा कि सीबीटी वन और सीबीटी टू में काफी कॉमन सिलेबस है। और सर मैं इसमें एक और बात एड ऑन करूंगा, अभी हम आपको आगे और एक और सिलेबस दिखाएंगे जो SSC JE का होगा और राजस्थान जेई का भी होगा, उनमें भी आपको कुछ कॉमन थिंग्स पता लगेंगी।
जेई का होगा, बिल्कुल सर।
तो टेक्निकल तो इन सब में कॉमन है, और वो टेक्निकल जब सब में कॉमन है तो आप उसको नहीं छोड़ सकते, उसको आप साइड में नहीं कर सकते, आपको उसको साथ लेके चलना पड़ेगा केवल सीबीटी वन में।
हम्म।
सर आपने जैसे
बच्चों ने तो ऐसा कर लिया कि पहले सीबीटी वन, मेरे पास फोन आए थे तो कह रहे हैं सर सीबीटी टू बाद में करेंगे हम, टेक्निकल हाथ नहीं लग रहा, हम सिर्फ सीबीटी वन करेंगे। तो मुझे लगता है ये अप्रोच आपकी कहीं ना कहीं आपको नुकसान करेगी आगे जाके,
देखो, आप जब सब्जेक्ट को पंद्रह दिन नहीं पढ़ते हो, ये एक जनरल एक्सपीरियंस है सर आपका और मेरा, कि अगर हम एक बार को सब्जेक्ट को नहीं पढ़े पंद्रह दिन तो कहीं ना कहीं हमारे कॉन्सेप्ट भी, हमारे भी डेटा जो है धुंधले पड़ जाएंगे।
धुंधले पड़ जाता है क्योंकि टेक्निकल है।
और बेसिकली कॉन्सेप्ट तो नहीं भूलेगा आदमी, लेकिन जेई जैसे पेपर में कहीं ना कहीं डेटा का बहुत बड़ा रोल है, वैल्यूज का बहुत बड़ा रोल है। कुछ डायरेक्टली क्वेश्चन ऐसे आएंगे आपके जहां डेटा पूछा जाएगा, तो अगर आप उनको कंटिन्यूअसली रिवाइज नहीं करते तो भूल जाएंगे एग्जाम में।
बिल्कुल सर,
तो अगर आप पंद्रह दिन एग्जाम, पंद्रह दिन अगर आप किसी सब्जेक्ट को हाथ नहीं लगाते तो ये मान के चलिए कि आपका जो पूरा, आपने जो पूरा पढ़ा हुआ है, जितना भी आपने स्टडी किया हुआ है, वो पंद्रह दिन बाद ब्लर हो जाएगा। आपके केवल उसमें कंफ्यूजन के अलावा कुछ नहीं बचेगा।
कुछ नहीं बचेगा,
बस आप ये सोचेंगे हाँ ऐसा कुछ मैंने पढ़ा है लेकिन मुझे सटीक तरीके से कुछ भी याद नहीं है, नेगेटिव मार्किंग होती है।
कुछ भी याद नहीं, फिर नेगेटिव मार्किंग और करेंगे।
तो इस केस में कहीं ना, मतलब इस केस में आप मेजरली आप एक डाउनग्रेड डाउनग्रेड की तरफ जाओगे, आप कहीं ना कहीं सिलेक्शन से दूर जाओगे। तो इस वजह से आपको हमारे हिसाब से, entire team of Zone Tech के हिसाब से हमने जो एनालिसिस किया है, क्योंकि हमारे सामने ये सबसे बड़ा चैलेंज है कि आपको आपके दिमाग में क्लैरिटी लाना कि हमें टेक्निकल और नॉन टेक्निकल को किस तरह से साथ लेके चलना है और सारी एग्जाम्स को किस तरह से क्लियर करना है, क्योंकि हमारा मेन फोकस आरआरबी है, लेकिन उसके साथ साथ जितनी भी और अपॉर्चुनिटीज हैं उनको भी हमको क्या करना है, क्लियर करना है सर यहाँ पे।
बिल्कुल सर, जैसे कि मैंने नोटिफिकेशन में बताया सर बच्चों को कि आरआरबी सीबीटी वन के अंदर पंद्रह गुना स्टूडेंट लेते हैं, इसका मतलब आपके सिलेक्शन लेने के चांसेस पंद्रह टाइम्स ज्यादा है।
बिल्कुल।
सीबीटी टू में सिर्फ वन रेशियो वन आता है।
वन रेशियो वन। और
इसका मतलब वहां पर आपके जब जितने रिक्वायरमेंट है उतना डीवी लेंगे, उसके बाद वेटिंग में निकाल देंगे सारे।
अच्छा, आप जब सिलेबस पढ़ेंगे, हम आपको एक बार सिलेबस का ब्रीफ भी देंगे।
हम्म, बिल्कुल बताइए सर आप एक बार।
जी बिल्कुल, सिलेबस का अगर हम ब्रीफ दें आपको तो यहाँ पर सीबीटी वन में जो आपका सिलेबस रहने वाला है, एक बार आप थोड़ा सा इस पे नजर डालिए। मैथमेटिक्स में आप जैसे नंबर ऑफ नंबर सिस्टम है, बोर्ड मास है, decimal, fraction, LCM, HCF, ratio, ये एक बार आप थोड़ा सा मतलब हाँ, आप अगर इसमें जाओगे, आप अगर इसमें नीचे जाओगे तो आपको एक बात इस, इन्होंने क्लियरली लिख रखी है, सर ने जो लिखा है टेंथ क्लास तक का ये सिलेबस ऐसा होगा जिसमें अगर आप थोड़ी बहुत भी मेहनत करते हैं तो उस केस में आप बहुत अच्छा स्कोर कर पाएंगे।
टेंथ क्लास की सर ये पूरी मैथमेटिक्स टेंथ क्लास की है,
देखिए यहां पर क्लियरली इन्होंने लिख रखा होगा physics, chemistry and life science up to the tenth standard. Basically mathematics जो एप्टीट्यूड पूछा हुआ है वो भी आपके केवल टेंथ क्लास तक का है। जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग जो है वो भी आपका बेसिकली, अच्छा आप इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स हैं तो रीजनिंग में तो बेसिकली प्रॉब्लम होनी भी नहीं चाहिए। अब और SSC JE, बिल्कुल आपने जो मन की बात है वो बिल्कुल छीन ली।
और ये तो SSC JE की है,
मैं यही कहने वाला था कि ये जो रीजनिंग है वो आपको SSC JE में देखने को मिलेगी। कई और एग्जाम्स जो होती है उनमें भी आपको रीजनिंग देखने को मिलती है। यहां पर जनरल अवेयरनेस ये भी आपको SSC JE में कहीं ना कहीं तो नजर आएगा ही, ऑल इंडिया एग्जाम्स में आपको नजर आता है।
ये तो ऑल इंडिया एग्जाम्स है सर,
और ये तो जनरल अवेयरनेस तो वैसे भी एक स्टूडेंट में होनी चाहिए, होनी चाहिए।
होनी चाहिए बिल्कुल।
नॉलेज ऑफ करंट अफेयर्स, यही इसका मेन टॉपिक है, नॉलेज ऑफ करंट अफेयर्स जो अभी चल रहा है, स्पोर्ट है, पॉलिटिक्स है, ज्योग्राफी है, कल्चर है, हिस्ट्री है, इनसे रिलेटेड आपको पूरा ज्ञान होना चाहिए। इसके साथ साथ जनरल साइंस की बात करें तो यहां से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं SSC में।
अगेन टेंथ, वो टेंथ क्लास के आए सर जो बच्चे पढ़ के आए हैं।
हाँ, तो बेसिक जो फिजिक्स, केमिस्ट्री और इसके साथ साथ जो लाइफ साइंस है उसके जो बेसिक कॉन्सेप्ट है वो आपसे पूछे जाएंगे। तो अगर आप इनको अच्छे से मन लगा के डेडिकेशन से पढ़ते हैं ना तो एक बार में सब कुछ क्लियर होगा। तो हमारे हिसाब से यहां पर इसकी स्पेशल तैयारी, मतलब इसी को डेडिकेटेडली टाइम दे के और तैयारी करने से मेरे हिसाब से बेनिफिट नहीं होगा, क्योंकि सर आप जैसा कि अगर हम आगे डिस्कस करें तो ये सब्जेक्ट्स तो आनी आनी है सीबीटी टू में, उसके साथ साथ फिर टेक्निकल आएगा
हम्म, टेक्निकल आएगा। और सबसे अच्छी बात यह है सर कि ये जो सब्जेक्ट जो मैंने डिस्कस किया है, आपने बताया यहाँ पे, ये सारे के सारे सब्जेक्ट वो है जो टेंथ क्लास के हैं। तो देखो My dear, अगर ये सब्जेक्ट जब सारे टेंथ क्लास लेवल के हैं, टेंथ लेवल के हैं, तो आप एक चीज तो समझ लीजिए कि इनमें आपको ज्यादा टाइम कंज्यूमिंग नहीं है।
टेंथ क्लास।
आपको सिर्फ ये देखना है कि आप कितने घंटे अपने पढ़ने का समय दे सकते हैं। सर अगर बात करूं मैं अमूमन किसी भी एक एवरेज स्टूडेंट की अगर बात करें जो कि तैयारी के दौर में है, तो अगर वहां बात करें तो कम से कम आठ घंटे डेली स्टडी दे सकता है वो। अगर आप अपने करियर को लेकर थोड़े से सीरियस है तो डेली आठ घंटे दे सकते हैं। अब आजकल सर आठ घंटे की डेफिनेशन बदल गई है। सुबह जाता हूं मैं नौ, नौ बजे लाइब्रेरी, शाम को आता हूँ छह बजे लाइब्रेरी, या सुबह दस बजे लाइब्रेरी जाऊंगी और शाम को नौ बजे लाइब्रेरी आऊंगी। अब हमें नहीं पता कि आप शाम को सुबह दस से नौ बजे तक आप दस घंटे पढ़ रहे हो, उसके बाद सिलेक्शन क्यों नहीं हो रहा है।
फिर आप कहते हैं कि हमारा लक खराब है, हमारी किस्मत खराब है। अरे किस्मत खराब नहीं है, आप अपने आप को एनालाइज करिए, आप अपने आप को थोड़ा गौर तो करिए कि आप आप जो कर रहे हैं, जो जिस तरह से आप पढ़ रहे हैं, क्या वो सही है। कई बार सर ऐसा होता है पढ़ते पढ़ते हमारे माइंड में एक लेयर से बन जाती है, मैं पढ़ सब कुछ रहा हूं पर मैं एब्जॉर्ब कुछ नहीं कर पा रहा हूँ।
बिल्कुल।
ये कुछ ऐसा है जैसे एक मिट्टी के ऊपर बहुत ज्यादा पानी डाल दीजिए आप, तो पानी कुछ देर तक एब्जॉर्ब होगा, फिर बाद में वही ऊपर ही रहेगा, सेम वही सीन है, फटी, तो सेम वही चीज है।
फ्लडिंग होने लग जाएगी।
तो आप समझ नहीं पा रहे कि आप कर क्या रहे हैं जीवन में। तो आठ घंटे का मतलब यहाँ पर मैं नहीं कह रहा कि आप आठ घंटे स्टिक होइए, आप छह घंटे कर लीजिए इसको, मैं तो कहूँ इसको चार घंटे कर लीजिए, लेकिन हमेशा इवन रखिए, ओड मत रखिए टाइम को। लाइफ में वैसे ऑलरेडी ओड चल रहा है तुम्हारे, तो कुछ तो इवन कर लो। तो चार घंटे, छह घंटे, आठ घंटे, आपको बोले सर दो घंटे पढ़ लूं तो देख फिर दो हजार अट्ठाईस वाला आरआरबी निकालना, तो उसके लिए दो घंटे ठीक है, तो वो बाकी दो हजार अट्ठाईस वाले के लिए ठीक है। अगर ये बात करें सर इन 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 सभी स्टडीज पॉइंट में, एक बार आठ घंटे का एग्जाम लेते हैं, अपने सेट कर लीजिएगा। यहां से अगर बात करूं तो मैं तुमसे सिर्फ ये कह रहा हूं कि आप इस टाइम को कंप्लीटली दो भागों में डिवाइड कर दो बस। चार घंटे, चार घंटे एक ऑप्शन ये है, दूसरा ऑप्शन है तीन घंटे और पांच घंटे, बस ये दो ही ऑप्शन है, इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं है सर। अब यहां पे देखिए दो तरह के स्टूडेंट, एक, एक ऐसा स्टूडेंट जिसका टेक्निकल बहुत वीक है, जिसका टेक्निकल बहुत वीक है वो इस वाले पोर्शन पे आ जाए कि भैया हमें चार चार घंटे पढ़ना है। यानी यहाँ पे अगर बात करें तो टेक्निकल को चार घंटे देने हैं और नॉन टेक को चार घंटे देने हैं, क्योंकि दोनों को प्रायोरिटी आपको सेट करनी है। कुछ स्टूडेंट ऐसे होंगे जिनका टेक्निकल थोड़ा थोड़ा ठीक है, टेक्निकल आता भी है नहीं भी आता है, लेकिन उनका नॉन टेक बहुत वीक है। तो जिनका नॉन टेक बहुत वीक है वो यहाँ पे जाएंगे। अगर आपका नॉन टेक बहुत वीक है तो आप यहाँ जाओ, क्योंकि नॉन टेक को आपको थोड़ा ज्यादा समय देना पड़ेगा, क्योंकि सर ये भी एक, एक फैक्टर है। जैसा बच्चे ने कहा था मुझे सीबीटी वन ही नहीं निकला तो बनता है, फिर ये सब किस काम का है, लेकिन ये फिर भी काम का है, क्योंकि सीबीटी वन नहीं निकला तो भी SSC JE है, तो भी आरएसएसबी है, तो भी आपका जो अलग एग्जाम है, दूसरे सारे एग्जाम है, आपके स्टेट के एग्जाम है। इसका मतलब सीबीटी वन सिर्फ एक इल्यूजन है, इसके अलावा कुछ नहीं है कि सीबीटी वन, सीबीटी वन के अंदर फंस के हम सीबीटी टू से दूर हो जाएंगे, ऐसा नहीं करना है। आप एक समय को मैनेज करिए सर मेरे हिसाब से, फिर आप इसमें ऐड करिएगा कुछ कि समय को मैनेज करिए कि आप पांच घंटे नॉन टेक पढ़ो और तीन घंटे क्या पढ़ो, आप टेक्निकल पढ़ो। अब जिसका टेक्निकल थोड़ा अच्छा है, तीन घंटे में सर वो रोज अगर एक सब्जेक्ट की प्रैक्टिस भी करे, सौ, दो सौ, तीन सौ क्वेश्चन भी लगाए, तो डेफिनेटली सर पांच छह महीने के अंतराल में उसको बहुत अच्छा ग्रेप कर लेगा। दूसरा यहां से निकलता है कि जिनका टेक्निकल बहुत साउंड है, साउंड मतलब जो पहले से थर्ड ईयर या फोर्थ ईयर से तैयारी कर रहे हैं, लेकिन नॉन टेक उतना अच्छा नहीं है, तो मैं डेफिनेटली उनके लिए कहूंगा कि आप इसको कंप्लीटली इस वाले सिनेरियो पर ले जाइएगी, छह घंटे और दो घंटे। आपको केवल दो घंटे ही टेक्निकल पढ़ना है और छह घंटे आपको क्या पढ़ना है, नॉन टेक पढ़ना है। क्यों? क्योंकि हमें ये सेट करना है कि मैं कमजोर कहां हूं। अगर मैं मेरी बात करूं, लेट सपोज कि मान लीजिए मैं टेक्निकल मेरा बहुत अच्छा है, साउंड टेक्निकल है, लेकिन मेरा नॉन टेक बहुत वीक है, तो डेफिनेटली मैं इस वाले पोर्शन को करूंगा, क्योंकि दो घंटे के टेक्निकल में मेरा रिवीजन लगातार डेली चलता जा रहा है। अगर पंद्रह दिन में भी सर एक सब्जेक्ट खत्म करता हूं तो छह महीने के अंतराल में मेरा टेक्निकल खत्म हो जाएगा, और जिसका मुझे बर्डन भी नहीं है, मैं उसको भूलूंगा भी नहीं। लेकिन यहाँ पे देखिए छह घंटे के हिसाब से छह महीने में आपका नॉन टेक भी बहुत सॉलिड हो जाएगा।
तो कुल मिला के सर मुझे लगता है कि बच्चों को एक ऐसी अप्रोच फॉलो करनी चाहिए जहां पे उनको थोड़ा बहुत ये नॉलेज हो जाए कि हाँ मैं चीजों से एकदम से लीक से नहीं हट रहा हूं, या फिर ऐसा लगे कि हाँ ठीक है ये मेरे लिए बिल्कुल नई चीज नहीं है सर। इस वाले में आप देखिए कुछ ऐड करना चाहें सर।
देखिए, नहीं, आपका जो प्लान है वो बिल्कुल एकदम सही है। बेसिकली इसमें मैं दो ही बातें ऐड करूंगा और वो स्टूडेंट पे डिपेंड करती है, और वो बात है कि आप एक तो कंसिस्टेंसी कितना रखते हैं इसमें।
जी।
मेन जो फैक्टर आता है किसी भी एग्जाम में सेलेक्ट होने के लिए वो होता है कि आपकी preparation में कितनी कंसिस्टेंसी है। जो भी प्लान आप एग्जीक्यूट करते हैं, ये तो हमारे हिसाब से सर ने जैसा बताया कि आठ घंटे, छह घंटे, चार घंटे, आपकी जो ग्रैबिंग है वो कितनी फास्ट है, आप कितनी तेजी से समझते हैं चीजों को, तेजी से याद करते हैं, उस हिसाब से आपका ड्यूरेशन फ्लक्चुएट करेगा।
बिल्कुल।
लेकिन जो भी प्लान आप सेट करते हैं उसमें सबसे पहला पॉइंट कि आप अपने पूरे ड्यूरेशन को डिस्ट्रीब्यूट कीजिए, जैसा कि सर ने बताया। उस पूरे ड्यूरेशन में अपने आप को एनालाइज कीजिए कि मेरा कौन सा पोर्शन, अब केवल दो ही पोर्शन की बात करेंगे हम, इसमें पर्टिकुलर सब्जेक्ट की बात नहीं करेंगे, हम दो ही पोर्शन की बात करेंगे कि यहां पर हमारा जो दो पोर्शन है टेक और नॉन टेक, इसमें से कौन सा स्ट्रॉन्ग है कौन सा वीक है।
ठीक
तो सिंपली बात है कि अगर दोनों का हिसाब एक जैसा है तो 50-50% उस टाइम को डिस्ट्रीब्यूट कर दीजिए, और जिस रेशियो के अकॉर्डिंग मान के चलिए टेक्निकल स्ट्रॉन्ग है तो टेक्निकल पे थोड़ा कम टाइम दे लीजिए, और अगर नॉन टेक स्ट्रॉन्ग नहीं है, वीक है, तो उसमें ज्यादा टाइम दीजिए। तो बात बिल्कुल सही है, पुख्ता है, लेकिन उसके साथ साथ सर ने जो बात बोली है कि आप किसी भी स्ट्रीम से मत हटिए, कंटिन्यूअस रिवीजन, कंटिन्यूअस रिवीजन आपको करना पड़ेगा। अगर आप लीक से हटेंगे तो वही आपको छोड़ के चला जाएगा, वही स्ट्रीम आपको छोड़ के चला जाएगा। अगर आप टेक्निकल को छोड़ेंगे तो टेक्निकल छोड़ देगा, अगर आप नॉन टेक को छोड़ेंगे तो नॉन टेक को छोड़ देगा। तो एक प्लानिंग बहुत जरूरी है इस तरह के फेज में जहां पर आपके सामने मल्टीपल अपॉर्चुनिटीज होती हैं, और उस केस में ऐसे स्टूडेंट जो मल्टीपल अपॉर्चुनिटीज में सेलेक्ट होके सिलेक्शन इंश्योर करते हैं, उनका यही प्लान होता है कि वो पहले एनालाइज करते हैं, खुद को एनालाइज करते हैं, सेल्फ असेसमेंट करते हैं कि हम किस पोर्शन में वीक है, हमारा, हमारी जो कमी है वो क्या है। जब तक आप अपनी कमियों को नहीं ढूंढेंगे तब तक आप अपने सिलेक्शन से दूर रहेंगे। केवल अपने आप को सेटिस्फाई नहीं करना है कि मैं आज चार घंटे पढ़ लिया, मुझे अच्छा लग रहा है। उस अच्छे लगने के साथ साथ मुझे ऐसा लगता है कि आपने सीखा क्या है वो इंपॉर्टेंट है, आपने कितनी बहुत ज्यादा मेहनत करी है। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं कि एक ही कंटेंट को बार-बार रिपीट करते पढ़ते रहते हैं और उससे सेटिस्फाई होते रहते हैं कि हमने पढ़ लिया, हमने पढ़ लिया। लेकिन कुछ बच्चे ऐसे होते हैं कि जिनको जिस टॉपिक में प्रॉब्लम होती है उस टॉपिक को वो बार-बार एनालाइज करते हैं कि यार मैं बार-बार कहाँ गलती कर रहा हूं।
पढ़े हुए को क्या पढ़ना, Hooke's law is valid up to, अब बच्चा इस क्वेश्चन को सौ बार पढ़ रहा है, क्या फायदा है,
हाँ, अब तो सौ बार पढ़ रहा है, उसमें क्या, उसमें, उसमें क्या पढ़ लेंगे। अगर आपको उस पूरे कॉन्सेप्ट को समझना है तो उसमें यह देखो कि उस स्ट्रेस स्ट्रेन डायग्राम से नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितने पूछे जा सकते और एग्जाम्स में उस टॉपिक से रिलेटेड कितने क्वेश्चन पूछे गए हैं अलग-अलग तरीके से।
कितने पूछे जा सकते हैं।
अगर आप इस तरह से टॉपिक का एनालिसिस करते हैं तो नो डाउट आपको सब्जेक्ट पे कमांड होगा, सब्जेक्ट के अंदर टॉपिक पे कमांड होगा और टॉपिक के अंदर आपको क्वेश्चंस पे कमांड होगा।
आपको ये जूझना ही नहीं पड़ेगा खुद के साथ में कि सर एग्जाम में क्वेश्चन आया किससे, किस सब्जेक्ट का है। पहली बात तो जो बिल्कुल आ, बिल्कुल तैयारी के अभी स्टार्टिंग फेज में वो तो यही कंफ्यूज रहेंगे कि एग्जाम किस सब्जेक्ट से है, और कुछ अच्छी तैयारी के साथ हैं वो पूछेंगे सर ये सब्जेक्ट तो पता लग गया पर टॉपिक कौन सा है। और जो बहुत अच्छी तैयारी के साथ होते हैं उनको पता होता है कि ये इस टॉपिक का है, इस तरह का क्वेश्चन है, इस एग्जाम में आया हुआ है और मैंने देखा भी है, मैंने सॉल्व भी किया है। तो इस तरह की स्क्रीनिंग से आप पास होंगे तब जाके आप बहुत ज्यादा रिफाइन होंगे, क्योंकि उनकी स्क्रीनिंग भी चार स्टेज में है, वो भी चार स्टेज में आपको टेस्ट करेंगे।
बिल्कुल सर,
आपका सीबीटी वन, सीबीटी टू, ये तो दो कॉमन हो गया आरआरबी और SSC में, हाँ, फिर डीवी है, फिर मेडिकल है, और इन सब बातों का ध्यान रखते हुए तो यहाँ कंक्लूजन निकाला जाए तो वो यही है कि आप किसी भी स्ट्रीम को नहीं छोड़ सकते।
तो SSC बिल्कुल सर। उसके बाद डीवी, फिर मेडिकल।
साथ ही साथ इन वैकेंसीज में कॉमन सिलेबस बहुत ज्यादा है। तो एक बार सर कॉमन सिलेबस की बात कर लेते हैं। जैसे राजस्थान जेई की हम बात करें, राजस्थान जेई का जो एग्जाम पैटर्न है उसमें जनरल नॉलेज पूछा जाता है, तो ऑब्वियस सी बात है इसमें सर स्टेट से रिलेटेड ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं,
जी बिल्कुल, राजस्थान का रहेगा ज्यादा, पर करंट अफेयर तो इसमें भी आता है।
और इसमें टेक्निकल इसमें भी है।
अगेन टेक्निकल सेम है सब कुछ, सिर्फ कुछ सब्जेक्ट कम या ज्यादा होंगे।
हाँ, अब अगर इसका रेशियो देखें तो वन रेशियो टू का रेशियो है दोनों स्ट्रीम में, टेक और नॉन टेक का।
बिल्कुल
टेक्निकल जहां पर आपका दो रेशियो पे चल रहा है, दोगुना है, वहीं आपका जो नॉन टेक है वो आधा रह गया, आधा है।
दो गुना है, हम्म, उसका वेटेज है आधा ही है। अब कोई बच्चा सर कितना ही परफेक्ट हो जाए, चालीस में चालीस ले आए, लेकिन बिना टेक्निकल सिलेक्शन फिर भी नहीं है,
हाँ, टेक और कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं टेक्निकल स्टूडेंट इस भ्रम में अपने सिलेक्शन से दूर हो जाते हैं कि उनको टेक्निकल आता है, और सबसे ज्यादा जो गलती करके आते हैं वो, वो इसी टेक्निकल पोर्शन में गलती करके आते हैं। जो आप नेगेटिव मार्किंग करते हैं ना, जब हम बच्चों से फीडबैक लेते हैं तो वो अटेम्प्ट करते हैं कि सर मैं 80 में से 70 अटेम्प्ट करके आया हूं, लेकिन मेरे सर 20 क्वेश्चन गलत हैं।
बस खत्म कहानी, टाटा।
अब अगर आपका टेक्निकल में 20 क्वेश्चन खत्म हो रहा है तो फिर आपने किस तरह की इंजीनियरिंग और किस तरह की preparation की है? अगर इस लेवल की आप नेगेटिव मार्किंग कर रहे हैं। और ये होता क्यों है सर कि हम टेक्निकल स्टूडेंट हैं, क्योंकि हम इसकी नेगेटिव मार्किंग को तो जनरली अवॉइड कर देते हैं कि अरे तो हमारा स्ट्रीम ही नहीं था तो ये तो सबके साथ ऐसा होगा। लेकिन जो सिलेक्टेड बंदा है उसका टेक्निकल इतना स्ट्रांग होता है कि उसके अगर 80 क्वेश्चन आते हैं पेपर में तो वो 75 अटेम्प्ट करेगा और प्लस माइनस फाइव की नेगेटिव रहेगी उसकी, ज्यादा से ज्यादा खींच के।
हम्म, बिल्कुल सर,
और इस लेवल का उसका preparation लेवल होता है और सिलेक्शन भी तभी होता है, क्योंकि इस केस में नॉन टेक में मेरे हिसाब से ज्यादातर स्टूडेंट्स की, टेक्निकल स्टूडेंट्स की परफॉर्मेंस एक जैसी होती है।
सिलेक्शन भी तभी होता है, उन्हीं का होता है सर। बिल्कुल सर, देखिए नॉन टेक सबके लिए सेम है। और जैसा सर ने बताया कि कंसिस्टेंसी, तो देखिए कंसिस्टेंसी का मतलब सिर्फ टेबल पे बैठना ही नहीं है।
बिल्कुल।
कंसिस्टेंसी का मतलब ये है कि समय पे जागना, समय पे सोना, कौन सी बुक पढ़नी है, कौन सी बुक नहीं पढ़नी है, कौन सा टॉपिक हमें पढ़ना चाहिए, कौन सा टॉपिक नहीं पढ़ना चाहिए, ये सब पॉइंट जो है वो कंसिस्टेंसी के पार्ट है। कंसिस्टेंसी की अगर बात करें तो कौन सी बुक को आप कितनी बार रिवाइज करते हैं, आपने लिख लिया कागज पे, वो कंसिस्टेंसी का पार्ट है। कंसिस्टेंसी की बात करें तो आपने बोल दिया कि मैं ये करूंगा तो करूंगा, वो कंसिस्टेंसी का पार्ट है।
तो अभी अगर बात करें, सिर्फ आपका कोई एक पर्टिकुलर फैक्टर नहीं है जो आपको सिलेक्शन दिलाएगा, यहाँ बहुत सारे फैक्टर है जो आपको सिलेक्शन दिलाएंगे और उनमें सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर ये है कि आप खुद पे यकीन करिए और कुछ इस तरह का एक फॉर्मूला बनाइए जो आपको स्मार्ट वे में आगे बढ़ाए और स्मार्ट स्टडी तरफ लेके जाए, और उसे है कहेंगे हम हाइब्रिड मॉडल। क्योंकि जब तक आप हाइब्रिड मॉडल पर नहीं जाएंगे डेफिनेटली सफलता आपसे दूर तो नहीं है, पर मैं कहूंगा कुछ दूर तो है ही। जैसे कि 2028 में आपको नौकरी मिल जाएगी, है? तो थोड़ा सा दूर तो ही गया है। तो मुझे लगता है आप पे तो कोई ऐसा चाहेंगे कि 2028 में जाए आप, 2024-25 में अगर लग गए तो बहुत बहुत बेस्ट। और मैं कहूंगा जैसे हम डिस्कस करते हैं कि अमृतकाल आप लोगों के लिए, क्योंकि यहाँ पर सबसे ज्यादा नंबर ऑफ वैकेंसीज मिलेगी आपको इवन हर डिपार्टमेंट में, हर फील्ड में। तो थोड़ा कोशिश करिए कि अपने आप को इस तरह से आप मॉडिफाई करें, इस तरह से आप अपने आप को डिजाइन करें कि थोड़ा सा स्मार्ट वे में सोच पाए और अपने आप को उस जो एक मायाजाल होता है कि जहां पे मैंने ठीक है कि जोनटे की तिरपन सौ बुक ले ली है, अब उसी बुक को मैं पढ़े जा रहा हूँ, सौ बार पढ़ लिया, दस बार पढ़ लिया, बीस बार पढ़ लिया, लेकिन एक्चुअली मैं वहां उस चीज की गहराई को समझ नहीं पा रहा कि क्वेश्चन क्या कह रहे हैं, इसका एक्सप्लेनेशन कितना मेरे लिए फायदेमंद है। मैंने जोनटे की ऑफलाइन क्लासेस ले ली है, टीचर पढ़ा रहा, मैं नोट्स बनाने में तैयार हूँ, छापे जा रहा हूँ, टीचर का और बच्चों का कॉम्पिटिशन है कि पहले कौन, पहले कौन, पहले कौन। मैंने ऑनलाइन क्लासेस ले ली है, ठीक है, एक तरफ तो मिक्की माउस चल रहा है, एक तरफ मेरी क्लास चल रही है मैं कर रहा हूँ, या फिर क्लास चल रही है मैं चैटिंग कर रहा हूँ, hello how are you, I am fine. तो ये चीजें आपको समझनी पड़ेगी कि आप टेस्ट सीरीज लगा रहे हैं, टेस्ट सीरीज लगाने से पहले आपने कहा कि यार नंबर तो अच्छे आने चाहिए क्योंकि मेरे को अच्छा लगता है नंबर देख के। तो देखिए आपको इन चीजों से बाहर निकलना पड़ेगा। मैंने देखा है सर बहुत स्टूडेंट दो दो साल से तैयारी कर रहे हैं, तीन तीन साल से तैयारी कर रहे हैं, टेस्ट सीरीज ही नहीं लगाते हैं। अब देखिए बिना टेस्ट सीरीज आपको कुछ नहीं होगा। ये कुछ ऐसा ही है कि ठीक है आपने ड्राइविंग लाइसेंस बनवा के रख लिया, ड्राइविंग करना ना तो ड्राइविंग कभी करी है ना ड्राइव कार कभी चलाई है, सिर्फ दिखाते रहोगे मेरे पास ड्राइविंग लाइसेंस है, ड्राइविंग लाइसेंस है, और आपको पता चला कुछ नहीं है। जिस दिन आप गाड़ी लेके निकलेंगे बेड़ा गर्क होगा तुम्हारा या सामने वाले का। तो सेम चीज ये सब तुम्हारे साथ है कि तुम्हारा तो बेड़ा गर्क होगा, साथ में परिवार का बेड़ा गर्क और होगा क्योंकि वो तुमसे सपने जोड़ के बैठे हैं, इन्वेस्टिंग किया, तुम पे टाइम इन्वेस्ट किया, पैसा इन्वेस्ट किया, डेफिनेटली क्यों ना करे।
इन्वेस्ट किया आपने,
तो ये चीजें हैं जो आपको सोचनी पड़ेगी और ये सबसे बेस्ट ऑप्शन है कि आप, आपको मल्टीटास्किंग होना पड़ेगा। आप कुछ बच्चे हैं जैसे मैं कह रहा हूँ कि मान लीजिए आपका कोई दोस्त वगैरह नहीं भाई मैं तो आरआरबी फोकस करूंगा, बाकी मुझे कुछ नहीं करना, इन बंदों दोनों की बात सुननी नहीं है, मैं कह रहा हूँ मत सुनो आप। लेकिन मेरा एक सवाल है कि क्या आपको कॉन्फिडेंस है कि आपका आरआरबी निकल जाएगा? है तो I like it, नहीं है तो फिर क्या? आरआरबी गया, टाइम गया, दो महीने तीन महीने में टेक्निकल होगा नहीं, ऐसे फटाक से आरएसएसबी आएगा वो भी गया, फटाक से आरपीएससी आएगा वो भी गया, फटाक से SSC आ गया वो भी गया, तुम कचरा बन के रह गए, समझ नहीं आया कि किया क्या है मैंने। और तुम साल भर ये दुआएं दोगे कि मैं तो बहुत पढ़ा था, बहुत पढ़ा था, किस्मत खराब हुआ ही नहीं। देखिए किस्मत भी उन्हीं का साथ देती है जो सही प्लान करते हैं। आजकल गए वो जमाने जब किस्मत के बेस पर सिलेक्शन हुआ करते थे। थोड़ा सा प्लान करिए अपने आप को, मेहनत करिए।
मेहनत करनी पड़ेगी।
तो मेरे अकॉर्डिंग ये जो चीजें हैं ये मेरे तरफ से जो थे आपको बताइए मैंने, इसमें कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, डायरेक्टली पर्सनली बात कीजिए।
बिल्कुल
और मैं चाहूंगा कि Hariom Sir भी, भी आपको कुछ थोड़ा सा और बताएंगे इसके बारे में।
सर, जैसा आपने अभी एक बहुत अच्छा पॉइंट बोला, आज का टाइम जो है उसमें हर आइटम जो है वो हाइब्रिड हो जा रहा है, तो आपको अपनी preparation जो है वो भी हाइब्रिड करनी पड़ेगी।
जी
आपने गाड़ियां देखी हैं तो वो भी हाइब्रिड हो गए, जमाना एआई का है तो वो भी आजकल इंसान भी हाइब्रिड ही हो गया, आधा खुद के ऊपर डिपेंडेंट है, आधा कहीं ना कहीं टेक्नोलॉजी के ऊपर डिपेंडेंट है।
हाइब्रिड ही है।
तो आपको यहां पर सारी बातों का ध्यान रखना है। अब इस बात में एक और पॉइंट ऐड किया जाए कि भाई SSC JE का जो एग्जाम पैटर्न है, जनरली आप सब लोगों को पता है, आप preparation मोड में हैं, तो एक बार फिर से इसको डिस्कस कर लेते हैं कि पेपर वन और पेपर टू। SSC में भी दो पेपर होते हैं, ऑनलाइन होते हैं दोनों paper, CBT computer based test होते हैं। अगर यहां पर हम बात करते हैं पैटर्न की, तो ये भी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आता है इसमें, इसमें भी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आता है पेपर वन और पेपर टू में। नाउ अब यहां पर सेक्शंस की बात करते हैं, तो सेक्शन की अगर बात की जाए तो जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग जो आपके आरआरबी में है, वहीं साथ साथ जनरल अवेयरनेस जो आपके आरआरबी में है। पार्ट ए में civil engineering and structural engineering, उसके बाद में पार्ट बी और पार्ट सी में इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल, मतलब आपका टेक्निकल पार्ट है। ये सीबीटी वन में है, मतलब इसका जो फर्स्ट पेपर होगा उसमें आपके आरआरबी के दो टॉपिक पहले से इंक्लूड है। और रही बात फिर टेक्निकल की, तो फिर टेक्निकल है। और नाउ अब बात करते हैं सीबीटी टू की, जो SSC का सेकंड पेपर होता है उस पेपर में केवल और केवल टेक्निकल पूछा जाएगा आपसे। अब बात यही आती है कि टेक्निकल एग्जाम्स में कितनी बार पूछा जा रहा है। आरआरबी में आपसे टेक्निकल पूछा जा रहा है, स्टेट जेई में आपसे टेक्निकल पूछा जा रहा है, SSC JE में आपसे टेक्निकल पूछा जा रहा है, all all India engineering exams में आपसे टेक्निकल पूछा जा रहा है। तो इसका मतलब टेक्निकल जो है हर एग्जाम की प्रायोरिटी है। तो ये सबसे पहले भी यही बात बोली गई थी कि अगर आप टेक्निकल स्टूडेंट है और आपका टेक्निकल स्ट्रांग नहीं है तो आप अपना सिलेक्शन भूल जाइए। तो इसलिए आपके दिमाग से ये कंफ्यूजन बिल्कुल दूर रखिए, और दूर रखने का मतलब ये है कि आप केवल सीबीटी वन पे फोकस करें। ये कंफ्यूजन बिल्कुल दिमाग से दूर रहिए, क्योंकि सीबीटी वन की तैयारी करने के साथ साथ आप टेक्निकल को भूल नहीं सकते, टेक्निकल आपको साथ में लेके चलना पड़ेगा। अब उसके लिए आपको कितनी मेहनत करनी है, आपको पर्टिकुलरली अपने आप को कितना टाइम असाइन करना है प्रैक्टिस करने के लिए, पढ़ने के लिए, रिवीजन के लिए, वो सारी प्लानिंग आपको खुद करनी है। अगर आपको किसी भी मेंटोर की हेल्प चाहिए यहां पर, तो आप पर्सनली यहां कोचिंग आके, ऑफिस आके आप जितने भी, जो भी, जिससे भी आप मिलना चाहते हैं, जिसको भी आप अपना गाइड मानना चाहते हैं या फिर मेंटोर बनाना चाहते हैं, उनसे आप मिलिए, उनसे डिस्कस कीजिए, उनसे अपना एक डे का शेड्यूल तैयार करवाइए, उनसे डिस्कस करके कि सर मेरा ये पोर्शन वीक है, मुझे ये सपोर्ट की जरूरत है। कोचिंग से जो भी सपोर्ट की आपको जरूरत है, फैकल्टी से जो भी सपोर्ट की जरूरत है, वो आपको कभी मना नहीं करेंगे, वो आपके लिए दिन रात खड़े हैं। आप बस उनसे पूछिए। आप केवल फोन पे, मैसेज पे ये डाउट क्रिएट करना कि सर हमारा अब दिमाग में ये चल रहा है, कि हम RRB-JE के केवल सीबीटी वन पे फोकस करना चाहते हैं, लेकिन उसका क्या ड्रॉबैक है, क्या एडवांटेज है। तो एडवांटेज ये है कि आपके जो इंडिया लेवल के जितने भी एग्जाम्स हैं उनमें जो नॉन टेक आता है वो कहीं ना कहीं आपका कवर होगा, लेकिन विदाउट टेक्निकल आप एग्जाम में सेलेक्ट नहीं हो सकते। तो SSC में भी आपके बहुत सारा कॉमन पैटर्न आ रहा है, जैसा सर ने बताया कि यहाँ पर रीजनिंग है आपकी और जनरल अवेयरनेस है और टेक्निकल है।
अवेयरनेस जी के
तो टेक्निकल तो सर हर एग्जाम में पूछा जा रहा है, तो हाँ बैकबोन है आपके सिलेक्शन की, तो आप उसको नहीं छोड़ सकते।
बैकबोन है, बैकबोन
तो ये था आज का हमारा कंक्लूजन, और आई होप कि आपका जो ये डाउट था वो बिल्कुल क्लियर हो गया होगा इस केस में कि आप टेक्निकल को नहीं छोड़ सकते।
नहीं छोड़ सकते, साथ लेके चलिए, साथ लेके चलिए।
ये हमारा कंक्लूजन है।
अब सवाल ये कि कैसे साथ लेके चलना है, तो आप प्लान बनाइए, मैंने जो बताया उसको फॉलो करिए, नहीं तो कंसल्ट करिए, मेंटर से बात करिए और देखिए कि आपके क्या हो सकता है, कैसे अपने टाइम को थोड़ा सा यूटिलाइज करिए, थोड़ा सा मैनेज करिए।
बिल्कुल
जो जॉब वाले बंदे या कम टाइम देते हैं थोड़ा सा उसके हिसाब से मैनेज करिए कि अपनी वीकनेस और स्ट्रेंथ को थोड़ा आइडेंटिफाई करिए, आपके लिए क्या बेटर है और क्या बेटर नहीं है, आपसे बेटर कोई नहीं जानता है।
आइडेंटिफाई कीजिए।
आई होप ये सेशन आपको पसंद आया होगा। तो सर खत्म करें आज का सेशन।
जी बिल्कुल, thank you so much, wish you best of luck.
Okay, thank you so much.